आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन है हमारे पास the eccentric angle of the extremities of latus rectum of the ellipse x square upon a square plus y square upon b square equal to one are given by. Clear? तो देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें, हमारे पास जो ellipse है उसका latus rectum के जो एक्सट्रीमिटीज है, मतलब जो एंड्स पॉइंट हुआ करते हैं वो होते हैं A E comma B square by A comma, ये सेकंड हमने लिया L dash A E comma minus B square by A. ठीक है, ये ले लिया हमने कहाँ पे, राइट साइड पे, जो आपके पास ellipse हुआ करता है, इन जनरल ellipse हम ड्रॉ कर रहे हैं अगर यहाँ पे, ठीक है, तो आपके पास जो सेंटर के, जो सेंटर पॉइंट हुआ करता है उसके राइट साइड में, ठीक है, ये सेंटर पॉइंट है, इसके राइट साइड में यहाँ पे जो हमारे पास latus rectum हुआ करता है, है ना, इस latus rectum के एंड पॉइंट्स जो है एल और एल डैश, सिंपल उनके जो आपके पास कोऑर्डिनेट हुआ करते हैं वो यही हुआ करते हैं, A E comma B square by A और A E comma minus B square by A. Clear? तो हम क्या करते हैं, इनका जो eccentric एंगल बनेगा वो देख लेते हैं। तो देखिए आपके पास जो eccentric एंगल, अगर eccentric एंगल थीटा है तो इस ए एल पॉइंट के, है ना, इनके कोऑर्डिनेट्स हो सकते हैं क्या, A cos theta comma B sine theta. ये हमारे पास पैरामेट्रिक फॉर्म में जो आपके पास ellipse हुआ करता है उस ellipse पे किसी भी पॉइंट के कोऑर्डिनेट आप ऐसे अज्यूम कर सकते हो। क्लियर? तो सिंपल देखें, अगर हम बात करें कि ये जो पॉइंट आपके पास है, अगर ये पॉइंट है ना A cos theta B sine theta, अगर मैंने एल पॉइंट के कोऑर्डिनेट लिए हैं तो इस केस में क्या होगा, इस केस में हमारे पास A cos theta comma B sine theta equal होगा किसके, A E comma B square by A के। इस ellipse पे कहीं भी किसी भी पॉइंट के coordinate A cos theta B sine theta लिए जा सकते हैं, जहाँ पे थीटा क्या चल रहा है हमारे पास पैरामीटर चल रहा है, है ना, eccentric एंगल चल रहा है। क्लियर? तो देखिए यहाँ अगर हम इसको सॉल्व करें, A cos theta A E के इक्वल, इसका मतलब कोस थीटा किसके इक्वल हो गया, कोस थीटा ई के इक्वल हो गया, B sine theta B square by A के इक्वल, मतलब साइन थीटा हमारे पास इक्वल हो गया बी बाई ए के। ठीक है, यहाँ से अगर हम टेन थीटा की वैल्यू फाइंड करेंगे, साइन अपॉन कोस करें, है ना, सेकंड में से फर्स्ट डिवाइड करें, तो टेन थीटा आ रहा है हमारे पास B by A E. Clear? ये यहाँ पे आपके पास क्या चल रहा है, ए चल रहा है ना, बी बाई ए। ठीक है, तो बी बाई ए ई आ रहा है टेन थीटा। ठीक है, इसका मतलब यहाँ से थीटा की वैल्यू आ रही है tan inverse B by A E. Clear? ऐसे ही हम बात करें, अगर आप A cos theta B sine theta L dash point के कोऑर्डिनेट लेते तो, तो उस केस में आपके पास A cos theta B sine theta किसके इक्वल होता, A cos theta comma B sine theta अगर मैं एल डैश पॉइंट के कोऑर्डिनेट लेता तो एल डैश के कोऑर्डिनेट है A E comma minus B square by A compare करा लेते हैं इनको। तो कंपेयर कराएँगे तो वही बात है। पहले वाले को कंपेयर कराओगे तो कोस थीटा की वैल्यू ई साइन थीटा की वैल्यू माइनस इसको कंपेयर कराएँगे बी कैंसिल हो जाएगा तो बी बाई ए ठीक है तो यहाँ से जब आप डिवाइड करोगे तो टेन थीटा की वैल्यू आएगी हमारे पास माइनस में बी बाई ए तो थीटा यहाँ से आ जाता है हमारे पास tan inverse minus B by A clear तो आपके पास ये दो रिज़ल्ट आ गए थीटा में। ठीक है टेन इनवर्स में प्लस भी आ सकता है और टेन इनवर्स में माइनस भी आ सकता है, देख लें आप। तो फाइनली अगर हम बात करें, जो हमारे पास पैरामीटर है थीटा, वो क्या हो सकता है? तो वो हो सकता है tan inverse plus minus B by A E के इक्वल। क्लियर? ये आंसर। तो ऑप्शन में देख लें, tan inverse B by A E plus minus में। Option number third is correct option.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।